आप सब्सक्राइब कर दोनों को बहुत पसंद आएगी रेसिपी अची लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और अगर आप मेरे चानल पर नीचे रेड बटन को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को ओन कर दें इसमे लाइख मारे रहें एक पॉर्ट में मैंने पानी करने रख दिया था चुले पर मीडियम फ्लैमोन करके डेट से दो लीटर यह बॉल हो रहा है इसमें चाह का चमच नमख शामिल करेंगे एक खाने का चमच कुकिंग वाल शामिल कर देंगे हमें एक पकेट मकरोनी इसमें शामिल करेंगे कि यह बॉल हो जाए अच्छे से आपको चेक कर रहूंगी कि आप देख सकते हैं कि मारा पानी चेंट हो चुका है कलर इसका और मेकरोनी हमारी हाफ डन हुई है अभी हम इसको 80-90% बॉल करेंगे और ठंडे पानी यह बानी फैंग देंगे ठीक है ड्रेन करेंगे इसको ठंडे पानी से वाश करके साइट पर रख देंगे अब एक मैंने कुकिंग वाप चूगले पर रखा है इसमें आदा कप में ओल शामिल कर रही हूं और मीडियम फ्लेम ओन किया अब एक मीडियम साइज का प्यास चॉप करके मैं इसमें शामिल कर दूँगे यह हम लोग मकरोनी की सॉस त्यार कर रहे है अब इसक अब देखें अब देखें अब प्यास थोड़े सॉफ्ट हो चुके है का कलर भी हलकल का चेंज होगी अब इस पॉइंट पर मैं एक खाने का चमच गारलिक पर शामिल करूंगी अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे कुछ सेकेंड के लिए इसको भी सॉटे करेंगे प्य टक पनार पर इसम आपको लगे तख बैश श्याइब लिए ब इसको अच्छे से मिक्स करंगे लाइट गोल्डन ब्राउन तक पकाएंगे इसमें तक्रीबर नब पांत शे साथ मिनट आपको लग जाएंगे चिकन पकाने में वैब इसको अच्छे से मिक्स करते लेbel dang Famous पी अब आप देख सकते हैं कि इसमें अभी भी थोड़ा थोड़ा पानी है तो हम इसको मजीद कुछ सेकेंड पकाएंगे यह बिल्कुल राय हो चुक है इसका कलर भी आ गया लाइट ब्राउं अब इस पॉइंट पर हम इसमें एक बड़ा लार्ट साइज का टेमार्टर चील के इसको बारीक चॉप करके वह शामिल कर देंगे इसको अच्छे से मिक्स करेंगे हम लोग ठीक है अब आप देख सकते हैं कि में बिल्कुल पॉपर इसको चिकन में कोट कर लेंगे एक तरह से कुछ मिनट के लिए मैं इसको कवर करके पकाऊंगी ताकि हमारा टेमार्टर सॉ यह वह किया है और इतने असान चीजों से मैं आपको बताऊंगे कि आप इसको त्यार करेंगे घर पे हर चीज घर में अवेलेबल होती है अब एक कप इसमें मैं टुमेटो केचप शामिल कर दूंगी और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे कोई मुश्किल चीजे नहीं पानी शामिल कर दूंगी ठीक है ताकि हमारी जो सौस है वो थोड़ी थिक नॉर्मल टेंप उस पे आ जाया और इसमें हम लोग मसाले डलने तो जले ना आधा खाने का चमच लाल कुटी मिर्च आधा चाय का चमच लाल पीसी मिर्च एक चाय का चमच कुटी काली मिर्च शा विल कर सकते बीन सब को मेंक्सक कर लेंगे अच्छे से मसालो को मिक्स करेंगे अवय आभवब देख सकते हैं सौस में ओघील अगया था विवं टेब्लसपून स्ब क्शुआ maar गया तो ऒन टेबल स्बॉन रेचब्स नॉh Latino सबंद वाइच वेन तयब्सपून वाइट व यह उप्शनल है अगर आपके पास अवेलेबल हो तो आप शामिल करें नहीं हो तो कोई मसला नहीं आप स्किप कर दें अब इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और प्लीज अगर अगर आप तक मेरी चानल को अपने सब्सक्राइब निक है तो नीचे रेड बटन आपको दिख मज़ेदार यमी पास्त मकरोनी त्यार होगी आप जरूर एक बार रेसिपी ट्राइ कीजेगा और मुझे फीडबेक जरूर दीजेगा नीचे कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके बताएगा एक कप में इसमें ग्रीन केप्सिकम शामिल कर रही हूं जो मैंने छोटी जाधा लग रही हो सोस तो अप अपने हिसाब से मसाले कम कर सकते हैं अब मैं मैं मेकरोनी जो बॉल करके रख दी थी साइप वह इसमें शामिल कर देंगे यूजली क्या होता है कि जब हम मार्कीर्स में रट्सन में जब में मैकरोनी खाने जाते हैं तो बहुत अच्छा लग तो आप देख सकते हैं मैंने इसको कवर करके भी पकाया था तीन से पांच मिनुट अपसको मिक्स करेंगे लीजिए मज़ेदार मकरोनी तैयारे बिल्कुल रेस्टराइन स्राइल में तो ज़रूर ट्राइ कीजेगा एक बार अपने फैमिले और फ्रेंज में शेयर कीजेगा वीडियो को और मुझे कॉमेंट करके बताएं आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है और मुझे आप मजीद क्या रेसिपी बनवाना चाहते है जो आपको मुझे बतायेगा मैं आप लोगों के लिए वो रेसिपी बहुत ही असान तरीकों से बनाऊंगे और ले कियांगे तब झाल, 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 झाल